बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam-o-Alikum viewers, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज हम बना रहे हैं Bread Potato Rolls। तो यहाँ पे मैंने आलू लिए थे, इनको बॉईल कर लिया है, तकरीबन पाँच छः आलू हैं। इनको इस तरह से ना हमने छुरी की मदद से कटिंग कर लेना है, बिल्कुल बारीक बारीक सा हमने कटिंग करना है। आलूओं को ना हमने मैश नहीं करना है, इसको बस इस तरह से बारीक बारीक कटिंग कर लेंगे। सारे आलूओं को जो है ना हमने सॉफ्ट से बॉईल किए हुए तो ये जल्दी से कटिंग हो जाएंगे सारे। तो ये देखिए आलू यहाँ पे कटिंग हो गए हैं और इनको हाथों की मदद से ना अब हम इस तरह से इनको थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से मसल लेंगे। बस इनको हाथों की मदद से ही आपने मिक्स करना है और कुछ नहीं करना। अच्छा, यहाँ पे मैंने ये दो जो है नूडल्स के पैकेट लिए थे, इनको मैंने सिंपल बॉईल किया है, इसमें मसाला नहीं डाला, बस सिंपल सा मैंने पानी में इसको बॉईल किया है, पानी निकाल दिया था। उसके बाद मैं इसको आलूओं में शामिल कर रही हूँ। नूडल्स हैं दो पैकेट, तो आपने कोई भी फ्लेवर ले लें जो भी आपको पसंद है। अच्छा, ये डाल दिया। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून नमक डाला है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाला है। अब हम ना इसके अंदर ये जो नूडल्स के पैकेट में जो मसाला आता है ना, ये डाल देंगे। अच्छा, मैंने दो पैकेट लिए थे नूडल्स के, तो इसके अंदर दो पैकेट ही मैंने मसाले के डाले हैं। और उसके बाद हम इसमें हरा धनिया बारीक कटिंग करके ये डाल देंगे। और अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। हाथों की मदद से आप इसको मिक्स करें या चम्मच से मिक्स करें, जिससे भी आपको इजी लगता है, आप इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। बहुत ही ज़बरदस्त सा, बहुत ही मज़ेदार सा ये हमारा जो है ना बैटर रेडी हुआ है। ये देखें, इसको आप इस पॉइंट पे चेक भी कर सकते हैं। अगर नमक मिर्च आपको तेज़ करना हो तो आप तेज़ भी कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने पानी लिया है, इसमें ब्रेड का एक स्लाइस इस तरह से डिप करेंगे। अच्छा, मैंने ब्रेड के स्लाइस की ना साइडें नहीं कटिंग की हैं, वैसे भी वो ज़ाया हो जाती है, तो इसको हम इसी तरह से कुक करेंगे। अच्छा, इस तरह से पानी निकालने के बाद हमने थोड़ा सा मसाला लेना है आलूओं का, इसको रखेंगे ब्रेड के ऊपर और इस तरह से हम इसको फोल्ड कर देंगे। अच्छे तरीके से हमने इसका रोल बना लेना है। ये देखें, ये अच्छा सा एक रोल बना लेंगे। इसी तरह से हमने सारे रेडी करने हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे रोल रेडी हो गए हैं। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने कढ़ाई में ना कुकिंग ऑयल डाला है और कुकिंग ऑयल हमारा जो है ना गर्म हो गया था, तो मैंने इसके अंदर ये रोल डाल दिए हैं। अच्छा, कुकिंग ऑयल जो है ना थोड़ा सा हमने तेज़ गर्म करना है। साइडें चेंज करते हुए ना हमने इसका जो है ना अच्छा सा एक गोल्डन कलर देना है और हमारे रोल्स रेडी। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने रोल्स को इस तरह से कटिंग करके ना तो इनकी साइडें चेंज करके तो हार्ट शेप बनाया है। इस तरह से ना ये बहुत ही ज़्यादा जो है ना लुक वाइज अच्छा लग रहा था, प्यारा लग रहा था।
अच्छा, हमारे रोल जो है ना बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़बरदस्त से रेडी हुए हैं। ऊपर से जो है ना बहुत ही ये क्रिस्पी से हैं और अंदर से सॉफ्ट, यानी कि बहुत ही मज़ेदार से रोल है। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।